dal makhani पंजाबी खाने के मुख्य भोजन में से एक है। आज की रेसिपी में मैंने किया है थोड़ा सा ट्विस्ट, इसे हम बनाएंगे साबुत मूंग दाल से। तो चलिए बनाते हैं सुपर टेस्टी, स्वाद की गारंटी साबुत मूंग दाल मखनी। प्रेशर कुकर में डालेंगे एक कप साबुत हरी मूंग दाल। दाल को कम से कम दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो ले। यहाँ पे दाल को भिगोने की जरूरत नहीं है। और इसी के साथ डालेंगे तीन से चार टेबलस्पून रात भर भिगोए हुए राजमा। इस रेसिपी के लिए राजमा आप कोई भी ले सकते हैं। इसी के साथ डालेंगे तीन लौंग और दाल में स्मोकी अरोमा लाने के लिए डालेंगे एक बड़ी इलायची, इसे जरूर से डालिएगा। बिल्कुल छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक इंच जितनी अदरक पतली लंबी कटी हुई और थोड़ा सा नमक। फिर इसमें जाएगा पानी, चार कप डालेंगे। जिस कप से आप साबुत मूंग लेते हैं उसी कप से पानी डालें। तो यहाँ पे मैंने चार कप पानी डाल दिया है और एक बार अच्छे से चला देंगे। अब गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे, कुकर को ढक्कन से ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर चार सीटी लगाएंगे। कुकर में चार सीटी लग जाने के बाद गैस को कर देंगे बंद। जब कुकर का प्रेशर खत्म हो जाए उसके बाद ही ढक्कन को खोले। और ये देखिए दाल अच्छे से पक चुकी है और एक बार राजमा को भी चेक कर लेते हैं कि अच्छे से गल चुके हैं कि नहीं। और ये देखिए राजमा भी अच्छे से गल चुके हैं। चलिए दाल को कुकर में ही रहने देंगे। अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। इस दाल का असली मज़ा घी से ही आएगा। डालेंगे तीन से चार टेबलस्पून देसी घी और घी को मध्यम आंच पे गर्म करेंगे। जब घी हल्का गर्म होने लगे डालेंगे एक टीस्पून जीरा और जीरे को थोड़ा सीजल होने देंगे। जैसे ही जीरा सीजल होने लगे डालेंगे चार से पांच कली लहसुन बारीक कटा हुआ, एक इंच जितना अदरक बारीक कटा हुआ। अब दोनों को लगातार चलाते हुए तीस सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे। अदरक लहसुन को भून लेने के बाद डालेंगे दो मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज। अब प्याज को लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने तक भुनेंगे। प्याज को भुनने में तीन से चार मिनट का समय लगेगा। जब प्याज अच्छे से भून जाए डालेंगे एक मीडियम साइज का टमाटर और साथ ही में जाएगा नमक, नमक स्वाद अनुसार। अब टमाटर को लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पकाएंगे जब तक कि ये पूरी तरह से गल ना जाए। जब टमाटर अच्छे से गल जाए फिर इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज की फ्रेश टमाटर की प्यूरी। अब यहाँ से टमाटर की प्यूरी को अच्छे से भुनेंगे और तब तक भुनेंगे जब तक कि साइड से घी छूटने ना लगे। और ये देखिए प्यूरी अच्छे से भुन चुकी है और घी भी छूटने लगा है। अब इसमें जाएंगे सूखे मसाले, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला और एक टेबलस्पून कसूरी मेथी। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे।
जब मसाले अच्छे से भून जाए फिर इसमें हम डालेंगे प्रेशर कुक की हुई दाल। अब दाल को एक बार डाली हुई सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं डाल रहा हूँ एक ग्लास पानी। दाल कितनी पतली और गाढ़ी रखनी है उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। अब यहाँ पे दाल को बीच-बीच में चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। दाल अच्छे से पक जाए फिर इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून चीनी। चीनी यहाँ पे ऑप्शनल है। चीनी यहाँ पे हम डाल रहे हैं दाल को मीठा करने के लिए नहीं, पर दाल के टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। जब चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए फिर डालेंगे मखनी, जिसके बिना ये दाल है अधूरी, यानी डालेंगे एक चौथाई कप फेंटा हुआ सफ़ेद मक्खन। अब मक्खन को दाल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस दाल को बनाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ फेंटा हुआ सफ़ेद मक्खन का ही इस्तेमाल करना है। आखिर में डालेंगे half teaspoon kitchen king masala, एक बड़ी साइज की कम तीखी वाली पतली लंबी कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ी सी पतली लंबी कटी हुई अदरक। मेरे प्यारे दर्शकों, एक बार इस दाल को जरूर से बनाइएगा, आप और आपके परिवार में सब बहुत खुश हो जाएंगे, ये गारंटी मेरी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो लीजिए, सुपर टेस्टी साबुत मूंग दाल मखनी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म फुल्का रोटी और चावल के साथ मजे ले।